विलंबित फैसला है, लेकिन हम इस फैसले का स्वागत करते हैं। इस फैसले को बहुत पहले हो जाना चाहिए था। सत्रह महीने एक संवैधानिक पद पर आसीन व्यक्ति को आप जेल में डाल देते हैं, ये कहाँ का न्याय है? हम सुप्रीम कोर्ट को, माननीय सर्वोच्च न्यायालय को दिल से धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने ये राहत दी Manish Sisodia को, और सरकार से फिर से अपने सवाल दोहराते हैं कि ईडी और सीबीआई को आप अपनी बपौती मानकर मत चलिए, ये आपकी बपौती नहीं है, ये देश की संस्थाएं हैं, भारतीय जनता पार्टी की संस्थाएं नहीं हैं।
ओलंपिक्स की बात कर लेते हैं। नीरज चोपड़ा सिल्वर मेडल लेकर आए और इंडियन हॉकी ने ब्रॉन्ज लेकर आए इस बार। कैसे देखते हैं, क्योंकि प्रिया श्रीजेश जिनके गोलकीपिंग की काफ़ी तारीफें भी हो रही थी, उनका भी ये आखिरी मुकाबला था।
हम श्रीजेश और नीरज चोपड़ा ने देश का नाम रोशन किया और दुख भी है कि श्रीजेश ने रिटायरमेंट की घोषणा की है और पूरी उम्मीद है कि हम मेडल्स की संख्या हमारी बढ़ेगी और जो सुविधाएं सरकार को देनी चाहिए हमारे स्पोर्ट्समैन को, उसमें भी बढ़ोतरी होनी चाहिए।
वक्फ बोर्ड बिल की बात कर लेते हैं। सेंटर का मानना है कि जब से ऑपोजिशन ने जिस तरीके से इसके ऊपर रिएक्ट किया है, उन्होंने कहा है कि वक्फ बोर्ड है जो माफिया द्वारा शासित।
न केवल ऑपोजिशन ने रिएक्ट किया है, एनडीए के जो गठबंधन के सदस्य हैं, वो नायडू जी हों, वो चिराग पासवान हों, उन्होंने भी विरोध व्यक्त किया है। तो आप सोचिए, ये ऐसी सरकार है जो अपने ही अलाइज से चर्चा किए बगैर बिल्स को लाती है। इस तरह से पिछले दस साल कानून पास हुए इस देश में। सोचिए उन कानूनों की क्या स्थिति है और देश को ये किस तरफ ले जा रहे थे। ये तो शुक्र है इस देश के वोटर का कि उन्होंने हमें सौ सीटें दी और इंडिया गठबंधन को अच्छी सीटें दी, एक सौ चालीस के ऊपर सीटें दी कि आज हम रोक पा रहे हैं। ये भारतीय जनता पार्टी जिसमें एक मुसलमान सांसद न राज्यसभा में है न लोकसभा में है, वो वक्फ की अमेंडमेंट ला रही है। ये इससे बड़ा जोक, इससे बड़ा चुटकुला और क्या हो सकता है।
बांग्लादेश से बांग्लादेश पे बात करते हैं और प्रधानमंत्री मोदी ने मोहम्मद यूनुस से के ऊपर एक पोस्ट किया एक्स पे, उन्हें मुबारकबाद तो दी मगर एक एडवाइस भी दी कि जो हिंदू हैं और बाकी माइनॉरिटीज़ हैं उनकी सेफ्टी का भी ध्यान रखें।
हमें सबको चिंता है, न केवल बांग्लादेश की चिंता है, जो वहाँ की माइनॉरिटीज़ हैं, हिंदूज़ हैं, बुद्धिस्ट हैं, ईसाई हैं, तमाम माइनॉरिटीज़ की हमें पूरी चिंता है। और एक और चिंता है कि भारत सरकार को समय रहते क्यों नहीं मालूम पड़ा कि इतने करीब के पड़ोस में क्या होने वाला है और क्या वहाँ स्थितियाँ बन रही हैं।